कबाड़ की चीज़ों से बनाया एक ज़ीरो वेस्ट होम गार्डन। राजस्थान के बाड़मेर के रहने वाले आनंद महेश्वरी ने एक ज़ीरो वेस्ट वाला गार्डन तैयार किया है। गार्डनिंग के शौकीन आनंद ने आठ साल पहले इसकी शुरुआत की थी। वो नर्सरी से तरह तरह के पौधे और गमले लेकर आते थे। समय के साथ उन्होंने देखा कि सीमेंट के गमले में पौधे लगाने से उनके पौधे अच्छे से नहीं बढ़ रहे, इसलिए उन्होंने घर में पड़े बेकार डिब्बों में पौधे लगाना शुरू किया और इस तरीके से वे अच्छी तरह उगने लगे। लॉकडाउन का सारा समय उन्होंने गार्डनिंग के बारे में ज़्यादा जानकारी इकट्ठा करने में लगाया। वो कपड़ों की दुकान चलाने के साथ साथ सुबह शाम का समय गार्डनिंग में बिताते। आज उनके घर 150 तरह के तकरीबन 1000 से भी ज़्यादा पौधे हैं। आनंद ने अपने टेरेस पर ही एक हाइड्रोपोनिक सेटअप भी लगाया है और पौधों को पानी देने के लिए खुद एक ड्रिप इरिगेशन सिस्टम भी बनाया है। अब आनंद बुजुर्गों और बच्चों को भी गार्डनिंग सिखा रहे हैं और उन्हें मुफ्त में पौधे देकर प्रोत्साहित कर रहे हैं। शुरू शुरू में तो सबने आनंद के इस शौक को गंभीरता से नहीं लिया, लेकिन आज उनके घर का गार्डन देख लोग उनके पास गार्डनिंग टिप्स लेने आते हैं। आज इस गार्डन की वजह से उनके घर की सुंदरता तो बढ़ी ही है, साथ ही उन्हें राजस्थान की तपती धूप से भी काफ़ी राहत मिली है। अगर आप भी आनंद से कुछ टिप्स लेना चाहते हैं तो उनके Facebook पर संपर्क कर सकते हैं।